डेली रूटीन में sleep cycle, exercise and pray करना इज मोस्ट इंपॉर्टेंट. लेकिन उसके बाद दिन में हमारे पास डिपेंडिंग आप स्कूल जाते हो या ड्रॉपर हो, आपके पास हो सकता है डिपेंडिंग ऑन सिक्स सेवन आवर्स से लेके आपके पास टेन टू ट्वेल्व आवर्स की स्टडी हो सकती है। अगर आप सेवन टू एट आवर्स की भी हाई क्वालिटी स्टडी करते हैं और जो स्कूल गोइंग बच्चे हैं वो फाइव आवर्स की भी अच्छी सेल्फ स्टडी करते हैं तो काम बन जाएगा, जिसमें लगभग दो से तीन घंटे एवरी डे आपको थ्योरी पे जाना होगा, यानी कंसेप्ट वीडियो से अपना सिलेबस कवर करना होगा और अपने कंसेप्ट्स को ब्रश अप करना होगा। समझ रहे हो? तो ये टाइम टेबल बना लीजिएगा कि भाई यहाँ पे आपका टाइम टेबल का थोड़ा मैं अंदाजा दे देता हूँ कि आप फॉर एग्जांपल फिजिक्स में एक स्ट्रॉन्ग चैप्टर लेके बैठे हैं जिसमें आप मेनली प्रैक्टिस कर रहे हैं और रिवीजन कर रहे हैं, तो बाकी दोनों चैप्टर्स जो हैं उनमें आप अपने वीक चैप्टर्स को उठाइएगा, यानी एक स्ट्रॉन्ग तो दो वीक ले रहे हो, ठीक है। इस तरीके से आपको प्लान करना है। बात समझ में आ रही है? सारे सारे सीधा स्ट्रॉन्ग लेने का फायदा आपको नहीं है, स्ट्रॉन्ग साथ साथ लेके भी चलना ताकि स्ट्रॉन्ग भी अपना रिवाइज होता जाए। अब इसके बाद दो से तीन घंटे थ्योरी कंप्लीशन के साथ बच्चों चार से पांच घंटे, फोर टू फाइव आवर्स आप सभी को प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस के लिए क्या करना है मैंने आप सभी को बता चुका हूं, और उसमें क्वालिटी पे फोकस करिएगा, चाहे नंबर ऑफ क्वेश्चन थोड़े कम हो लेकिन दिमाग लगाइएगा, क्वेश्चन सवाल पे समय लगाइएगा। एक बात मैं हमेशा कहता हूं कि जितना समय आप एक सवाल पे लगाओगे एग्जाम से पहले अच्छे सवालों पे, उतना कम समय एग्जाम में लगेगा आपको। टफ क्वेश्चंस की बात कर रहा हूं। So the more time you spend on the tough questions, the lesser time you spend on in those tough questions in the exam. तो नेचुरली स्पीड बाद में बढ़ जाएगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट की पॉइंट है। उसके अलावा एवरीडे एटलीस्ट दो घंटे बच्चा रिवीजन के लिए टाइम निकालना है, नहीं तो क्या होगा, आगे बढ़ते जाओगे और रिवीजन नहीं हो पाएगा, ठीक है। आप में जो भी बच्चे finally concept videos and concept videos का एक्सेस लेते हैं, जो उसमें आते हैं, after some time I will take a separate session for them as well, for all the students who have taken concept videos, ताकि uh, उनको और भी डिटेल्ड गाइडेंस मिल पाए कि भाई एग्जैक्टली हमें क्या करना चाहिए। ओके बच्चों, ये अगर आप तरीका अपनाते हैं बच्चों तो इसकी हेल्प से आप सेल्फ स्टडी करके भी विद मोर एफिशिएंसी आप अच्छी रैंक अचीव कर सकते हो। ओके बच्चों, होपिंग that इस वीडियो से आप सभी को हेल्प जरूर मिली होगी। एंड uh, और कोई कोई भी प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, I will try to make a video on it, है ना। एंड लाइक तो बनता है। चलो फिर मिलते हैं बच्चों, bye bye, take care and love you all.